दोस्तों नमस्कार जैश्री कुष्णा जैश्री राधे दोस्तों आज मैं आपको जानकारी दूँगा मीन रासी वालों के लिए राहू और केतू के रासी परिवर्तन का कैसा प्रभाब रहेगा मीन रासी 23 सितंबर 2020 को राहू और केतू रासी परिवर्तन कर रहे हैं और इस परिवर्तन का बहुत ही गहरा असर मानब जीवन पर पड़ता है इसलिए हम जानेंगे कि मीन रासी वालों पर राहू और केतू के परिवर्तन का क्या फल होगा 23 सितंबर 2020 को राहू मिथुन रासी से निकल करके ब्रिसब रासी में प्रिवेस करेंगे और केतु धनू रासी से निकल करके ब्रिस्चक रासी में प्रिवेस करेंगे इस परिवर्तन का पूरा जो परिवर्तन होता है गोचर होता है वो डेड़ साल के लिए होता है 14 पहल 2022 तक का इस गोचर में आपके लिए क्या फल होगा राहू और केतु के द्वारा आईए जानते हैं राहू जो की भ्रम का कारक है अंदकार का कारक है और अचानक से बहुत अच्छी सफलता दिलाने वाला है बहुत ही चतुर ग्रह है और माया भी ग्रह है एक सक्तिसाली माया भी ग्रह है क्योंकि राहू और केतु दोनों ही छाया ग्रह है और दोनों ही माया ग्रह है ये बहुत बड़े माया भी हैं ये पल भर में आपकी किस्मत बदल देंगे आपको रंक से राजा और राजा से रंक बना देंगे जानेंगे आखिर क्या फल देंगे ये आपकी रासी को लेकिन सबसे पहले आपको बता दें ये जो गोचर का फल है वो आपको चंद रासी के अनुसार ही देखना चाहिए अगर आपको चंद रासी पता नहीं है तब आप इसे नाम रासी के अनुसार भी देख सकते हैं दोस्तों राहू और केतू का राहू का पहले जानेंगे उसके बाद में केतू का जानेंगे और जानेंगे आपके लिए स्रिष्ट उपाए तो क्या परिवर्तन लेकर आ रहा है राहू जो की ब्रसव रासी में गोचर करेगा आपकी रासी से तृतियस्त तृतियव हम में गोचर आपके अंदर बहुत जादा उर्जा को बढ़ाएगा आपके अंदर बहुत ज़्यादा हिम्मत आएगी आप बहुत ही जो ठान लेंगे क्योंकि यहाँ पर राहु जब बैठता है और ब्रिसवरासी में आलस से तो आएगा आपको कई बार आपको डर भी लगेगा कई चीजों से लेकिन आप अगर ठान लें कोई चीज तो राहु यहाँ पर आपको बिदेश ले जाने का भी काम करता है बिदेश में जाकर के ब्यापार करना हो यह राहु कराता है यह राहु आपको छोटे भाई बेहनों से हर प्रकार का सहयोग दिलाता है छोटे भाई बेन अगर आपसे किसी प्रकार से नाराज थे तो उनसे सुलह हो जाए इस राहू से आपको अपने सहयोगी अपने दोस्तों से बहुत जादा जो उम्मीदें थी वो उम्मीदें पूरी होंगी ये बहुत अच्छा गोचर माना जा रहा है आपके लिए क्योंकि तृतिय में बैठ करके फल ऐसा आपके लिए करेंगे लेकिन इनकी द्रिष्टियों के बारे में बात करते हैं द्रिष्टी इनकी पंचम द्रिष्टी सप्तम भाब पर रहेगी सब्तम भापपर राहु की दृष्टी क्यों की ब्रसब रासी, सुक्र की रासी है सुक्र जों की दामपत्य के बहुत ज़्यादा कारक माने जाते है राहु ब्रहम का कारक है और बहुत ज़्यादा एक ब्यक्ति के अंदर असमंजस लाता है असमंजस यानि की एक clarity नहीं होती है बातों में तो दानपत्त जीवन में पती पतनी में थोड़े मतभेद की स्थिति उत्पन हो सकती है और वो भी इस बज़े से क्योंकि बातों में clarity नहीं होगी आप अपने partner से कोई बात clear नहीं बोलेंगे और कहीं न कहीं आपके partner को बातों का जो सुनना है जो भूई आपके पार्टनर हैं वो आपसे क्लियर सुनना चाहते हैं आप डिसिजन दें तो क्लियर दें कोई भी यह नहीं कि कुछ अठपटा बोल दिया और भ्रह्म में डाल दिया भ्रहमित करना नहीं यहाँ पर ब्यापारिक पार्टनर से आपको बहुत ज़्यादा धनलाब होगा थोड़ी चतुराई आप करेंगे और ब्यापार में आप बहुत अच्छे सफलता प्राप्त करेंगे यहाँ पर देखा जाएगा कि आप अपने अगर पार्टनर से यानि कि लाइप पार्टनर के साथ में व्यापार करते हैं किसी भी प्रकार का बिजनिस करते हैं तो निश्चित ही आपको बहुत उच्च लेवल की सफलता प्राप्त होगी अचानक से धनलाप भी आपको हो सकता है और 60 लाट रित्यादी में भी आपको धनलाप के योग बनते नजर आएंगे और बहुत अच्छी सफलता आपको मिलेगी सट्टलाट रित्यादी सेर मार्केट में भी आपकी जो उम्मीदें थी उन उम्मीदों को आप पूरा कर पाएंगे देखा जाए तो राहु की सब्तम दृष्टी नवम भाब पर रहेगी सब्तम दृष्टी नवम भाब पर रहने के चलते ये कहीं न कहीं थोड़ा बहुत आध्यात्मिक रुजान जो आपका था उसके प्रती पूजा पाठ कराने के प्रती 23 सितंबर के बाद में ऐसी स्थितियां बनेगी जहां आप सोच रहे थे कि पूजा पाठ कराएं वहाँ पर आपको असमंजस लगेगा आप ध्रम में रहेंगे क्योंकि आपका वो राहू कहीं न कहीं आपको आध्यात्मिक होने से रोकेगा आप धार्मिक हैं उन धार्मिक गतिविदियों को रोकने का काम करेगा लेकिन यकीन मानिए आपके लिए ये गोचर ऐसी स्थितियां तो बनाएगा लेकर अगर आप इन इस्तितियों को पार करके आप पूजा पाठित्यादी कराते हैं आध्यात्मिक हो जाते हैं अत्वा आपको अपने भाग्ये को प्रवल करना है भाग्ये का लाव लेना है तो अधिक सेधिक धार्मिक बनिए अपने कर्तब्यों को समझिए और पूरी कर्तव को अपनी पूरी निष्ठा से निभाईए आपको निष्चती लाब होगा इसमें धर्म भाव जो की नवम भाव को धर्म भाव और भाग्य भाव माना जाता है इसमें कई जोसी से पिता का भाव भी बोलते हैं तो यहाँ पर बहुत अच्छी उम्मीदें जो आपकी थी आपको जो भाग्य से आप सोच रहे थे कि भाग्य किस्मत साथ नहीं दे रही है तो वो निष्चती बनेगी और यहाँ पर जैसे कि पंचंद्रिष्टी राहू की रही तो राहू बिभा के योग भी बना देते हैं आपके लिए सब्तम भाव पर जो द्रिष्टी है उससे बिभा के योग भी बन जाते हैं आपके काफी लंबे समय अठारा महीनों के लिए विभा के योग भी बन जाते हैं यहाँ पर आपको ये ध्यान रखना है कि नवन भाब पर जो दृष्टी है राहू की सब्तन दृष्टी आपको किसी के साथ विश्वास घात नहीं करना है जो आपने एक राय रख दी किसी के प्रती कोई भी कमेंडमेंट कर दी आपने तो उसे नभाइए उससे पल्टिये मत अपनी बात से मुकरिये मत अगर आप अपनी बात से मुकर जाते हैं तो उस ब्यक्ती के दिल पर भी ठेस पहुँचेगी और कहीं न कहीं ये आपके लिए नुकसान दायक हो सकता है आपको आध्यात्मेक सरण बहुत ज़्यादा आध्यात्मेक हो जाना चाहिए आध्यात्म का मतलब है कि आपको पूजा पाधित्यादी तो करना ही चाहिए बलकि अपना जो कर्म है उसे ही पूजा मानना चाहिए जो आपका कर्म है उसे ही पूरी निष्ठा से इमानदारी से निभाना चाहिए कई इस्तितियों में ये इमानदारी से आप जो कर्म करेंगे उसमें आपको थोड़ा असमंजस लगेगा और थोड़ा आप भैबीत भी होंगे और कई बार को आप भटकेंगे भी लेकिन उन भटकती जो आपके दिमाग में गतिविदियां चलेंगी जो आपको भटकाएंगी उनसे आपको बचना है कोई भी अगर आपने कोटकेस इत्यादी का रखा था तो वो आपको बिजय इस 18 महीने में उस कोटकेस में बिजय मिल सकती है आपको धनलाब हो सकता है एकादस भाप पर नवन द्रष्टी जो कि राहू की रहती है इस द्रष्टी से बहुत ही आस्चर जनक आपको धनलाब होगा आपको मान समान प्राप्त होगा प्रमोशन इत्यादी आपका हो सकता है जॉब इत्यादी पाना चाते हैं तो बो हो जाएगा करियर बनाना चाते हैं तो उसमें हो जाएगा यहाँ पर बहुत अच्छी इस्तितियां रहेंगी खास कर अगर आप संगीत कार हैं अगर आप आर्टिस्ट हैं तो निश्चत ही यह समय आपके लिए बहुत उत्तम माना जाएगा नई जौब पाना चाहते हैं उसके लिए बहुत उत्तम समय माना जाएगा अब जानते हैं केतू, केतू जो की नवम भाव में गोचर करेगा सर्वोत्तम, यहाँ पर केतू ब्रिस्चिक रासी में रहेंगे ब्रिस्चिक रासी मंगल ग्रह की रासी है और मंगल बत प्रभाव देते हैं केतू कि तू अचानक से बहुत अधिक आपको एक तरह से भाग्य में बृद्धी लाएंगे अचानक से आपको सफलता प्राप्त कराएंगे और आपके जीवन में एक दम आस्चर जनक घटनाय होंगी ये अच्छी भी हो सकती है और कुछ बुरी भी कुछ बुरी क्या मतलब है यहां पर चोट चपेट ऑपरेशन दुरगटनाय इत्यादीक स्थितियां बनती है ये हो सकती है गोचर को सदेव आपको उन स्थितियों को मिला करके देखना आपकी जन्म कुंडली में गोचर कैसा मैच कर रहा है आपकी जन्म कुंडली में जितना गोचर मैच करेगा उतना ही आपके जीवन पर ये सटीक आप पाएंगे लेकिन गोचर को अपना भविस्ति मत मानिये अच्छी बातों को आप मानिये बुरी बात को मानिये लेकिन उतना मानिये जितना की जायज है उस पर ही dependent मत हो जाएए क्योंकि ये करोणों लोगों की रासी है आपकी अकेले की नहीं है केतु की पंचम द्रिष्टी के बारे में बात करते हैं केतु की पंचम द्रिष्टी लगन पर रहेगी आपकी रासी पर रहेगी और इससे आपको अचानक से जल्दवाजी में कारे करने की बहुत ज़्यादा आपके अंदर उड़ जाएगी तो जल्दवाज मत बनिए, सोच समझ कर फैसला लीजिए, जल्दवाजी में कोई काम मत कीजिए और अगर आप किसी दूसरे की सलह लेते हैं यहाँ पर और खासकर ऐसे व्यक्ति से जिस पर आप सबसे ज़्यादा विश्वास करते हैं, जिससे आप अपने दिल की बातसेर करते हैं, उनसे अगर आप राय लेंगे, तो निस्चिती आपको बहुत अच्छा लगेगा और आपको सफलता भी प्राप्त होगी पृत्यक कारे में खासकर अपनी पतनी से या अपनी पती से कोई भी राय लेती हैं या लेते हैं, तो निस्चिती आपको सफलता प्राप्त होगी प्रत्यक कारे में थोड़ा बहुत चिर्चिडेपन का स्वभाव होगा, उसके लिए आपको उपाय बताएंगे यहाँ पर अगर सप्तन दृष्टी की बारे में बात करते हैं, तो सप्तन दृष्टी जो की केतु की तृतिय भाव पर रहेगी और इस दृष्टी से आपको अत्यधिक मेहनत करने की जो छमता है आएगी आपके अंदर और आप एक माया भी की तरह बहुत ज़्यादा काम करेंगे आपको देख करके लोग कहेंगे कि आप इंसान हैं या कुछ और आप इतना अचानक से अकेले कैसे कर लेते हैं, इतनी मेहनत अकेले कैसे कर लेते हैं आश्चर्य मानेंगे लोग आपकी मेहनत को देख करके आपसे इतनी मेहनत कैसे हो जाती है मैं तो इतना कर ही नहीं पाता हूँ ऐसे इस्तितियां बनेंगी लेकिन आपकी मेहनत आपने जो ठान लिया है जो आप पाकर रहेंगे इस गोचर में आपको आपकी मेहनत का फल निश्चत ही केतू दिलाएंगे हर प्रकार से ये केतू आपके लिए बहुत ही अच्छे माने जाएंगे आप केतू की नवंदृष्टी के बारे में बात करते हैं केतू की नवंदृष्टी पंचम भाब पर रहेगी इसके लिए थोड़ा सा आपको सतर्क और साबधान रहना चाहिए अगर आप विद्ध्यारती हैं तो आपको अचानक से आपका मन थोड़ा मलीन हो सकता है खराब हो सकता है आपको पढ़ाई में मन न लगे भटकाप की स्थितियां या आपको कुछ अलग ही आप सोचें जो की आपके लक्ष को ना दरसाता हो और आप एक इस्थिरता अपने जीवन में न देखें आपको ऐसा लगे कि आपको एक लक्ष आप चुन नहीं पा रहे हैं ऐसी स्थितियां बनेगी तो एक जो आपके अंदर आई स्थिरता आएगी उसे आपको दूर करना है मन असांत रहेगा इसमें चिर्चिरेपन का स्वभाब भी आपका हो जाएगा किताबों को फैंक देंगी उठा करके किताबों को पढ़ने में मनी नहीं लगेगा कोई जवर्जस्ति पढ़ाएगा तो चिर्चिरेपन का स्वभाब आपका बन जाएगा ऐसी स्थितियां बनेगी खासकर अगर आप गर्ववती महला इस गोचर में गर्ववती होती हैं तो आपको थोड़ा साबधान रहना चाहिए और यहाँ पर ऑपरेशन से संतान उत्पन होने में कोई दिक्कत नहीं है पर आपको यह ध्यान रखना है कि और आपको बहुत ही समहल करके काम करना है कोई भी लापरवाही नहीं करनी है जिससे कि आपके टांकों में कोई भी प्रॉबलम आए इसलिए आपको इन चीजों का ध्यान रखना है बाकी आपके लिए बहुत ही उत्तम समय है इस बीच में आपको संतान उत्पत्ती भी हो सकती है और यह संतान उत्पत्ती आपकी बहुत अच्छी संतान और आपके भागे को लेकर के जन्म लेने वाली यह संतान होगी आपके तो दोस्तों ये था केतू और राहू का परिवर्तन का फल अब जानते हैं कि आपको उपाय क्या करना चाहिए उपाय में आपको ओम नमाश्रिवाय इस मंत्र की 11 माला प्रतिजिन करनी चाहिए आपके लिए सर्वोत्तम और अच्छा लावकारी समय रहेगा अगर आप महा मृतुन जय मंत्र की माला करना चाहते हैं तो जब कर सकते हैं महा मृतुन जय मंत्र पूर महा मृतुन जय मंत्र केवल तरंब कंजजा महे ये नहीं करना आपको पूर जो संपुटित मंत्र है उसकी आपको एक माला प्रतिजिन करनी है इससे आपको लाब होगा और रुद्रक्ष की माला से करना है माला कैसे करना है अगर यह जानना है आपको आई बटन पर लिंक दिया हुआ है वहाँ से आप जान सकते हैं कि आप माला कैसे करें तो दोस्तों आसा करते हैं आपको वीडियो पसंद आए होगी पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें सेयर करें और अपने दोस्तों के साथ सेयर जरूर करें चैनल पर अगर पहली बार आएं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और तो धन्यवाद नमस्कार